गर्म हवाएँ चलने से जनजीवन प्रभावित, बाजारों में पसरा सन्नाटा। जाने कैसा रहेगा आज के मौसम का हाल। नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज के मौसम के बारे में। अभी और तपती गर्मी से धधकेगी दिल्ली, यूपी, बिहार समेत लू की लपटों से झुलस रहा उत्तर भारत। जानिए आईएमडी का ताज़ा अपडेट। दिल्ली से लेकर पूरे उत्तर भारत में बढ़ते तापमान के कारण लोग भीषण गर्मी की मार को झेल रहे हैं। लोगों का झुलसाने वाली गर्मी के कारण बुरा हाल है। बढ़ती गर्मी को लेकर मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिम बंगाल के गंगा के मैदानी इलाकों, पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में लू से लेकर भीषण लू की स्थिति बनी रहेगी। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में इन दिनों आसमान से आग बरस रही है। लू के थपेड़ों से लोग परेशान हैं। वहीं यूपी, हरियाणा, राजस्थान और पंजाब जैसे राज्य में भी गर्मी से लोगों का बुरा हाल है। आईएमडी की माने तो फ़िलहाल दिल्ली वासियों को भीषण गर्मी का सामना करना पड़ेगा। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य के अनेक हिस्सों में लू के साथ साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश के दक्षिणी भाग में कहीं कहीं प्रचंड लू की स्थिति बन सकती है। मौसम विभाग ने बताया कि दक्षिण बिहार, पंजाब, हरियाणा, झारखंड, छत्तीसगढ़ और पूर्वोत्तर मध्य प्रदेश में भी लू की स्थिति बनी रहेगी। मौसम विभाग ने बताया कि पश्चिम बंगाल के गंगा के मैदानी इलाकों, पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में लू से लेकर भीषण लू की स्थिति संभव है। इसके अलावा आज पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, पश्चिम उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, झारखंड और ओडिशा के कुछ हिस्सों में लू की स्थिति बनी रहेगी। कैसा रहेगा दिल्ली का मौसम? मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि बृहस्पतिवार को भी 25 से 35 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से गर्म हवा चलेगी। इस दौरान अधिकतम तापमान 45 डिग्री तो न्यूनतम 30 डिग्री के आसपास पहुँच सकता है। ज्यादातर जगहों पर लू चलेगी। चिलचिलाती धूप के बीच आंशिक रूप से बादलों की आवाजाही भी देखने को मिल सकती है। उधर बृहस्पतिवार से लगातार पाँच दिनों तक लू चलेगी। इस दौरान न्यूनतम तापमान भी बढ़कर 30 से 31 डिग्री के आसपास पहुँच जाएगा। इसके चलते न केवल दिन बल्कि सुबह और रात के समय भी मौसम गर्म रहने की प्रबल संभावना है। यूपी के इन जिलों में लू की चेतावनी जारी। यूपी के कई जिले भीषण लू की चपेट में है। मौसम विभाग के मुताबिक राज्य के लगभग सभी हिस्सों में 15 जून तक लू की चेतावनी जारी की गई है। मानसून 24 जून तक आएगा। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह के मुताबिक अगले चार दिन तक भीषण गर्मी से कोई राहत के आसार नहीं दिख रहे हैं। हरियाणा में गर्मी व उमस से लोग परेशान। हरियाणा में गर्मी व उमस से लोगों को कोई राहत नहीं मिल पा रही है। अब दिन के साथ साथ रात का तापमान भी 33 डिग्री बने रहने से गर्म हवाओं का असर दिखाई दे रहा है। दादरी जिले में पिछले 24 घंटों के दौरान अधिकतम तापमान चौवालीस व न्यूनतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। सुबह से गर्म हवाएँ चलने के साथ साथ भारी उमस के चलते आमजन को काफी परेशानियों से गुजरना पड़ रहा है। महाराष्ट्र और कर्नाटक में होगी बारिश। मौसम विभाग के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान महाराष्ट्र, तटीय और उत्तरी आंतरिक कर्नाटक और तेलंगाना में हल्की से मध्यम बारिश के साथ कुछ स्थानों पर भारी बारिश संभव है। आंध्र प्रदेश, लक्षद्वीप, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, दक्षिण छत्तीसगढ़ और आंध्र प्रदेश में हल्की से मध्यम बारिश संभव है। दक्षिण मध्य प्रदेश, दक्षिणी गुजरात और दक्षिणी पूर्वी राजस्थान में हल्की बारिश हो सकती है।